नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शिवेश और स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, जिसका आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, national institute of technology Uttarakhand ने यहाँ पे नॉन टेक्निकल के पदों पे वैकेंसी जारी की है। ठीक है, इन पदों के लिए जो ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं दोस्तों, आपके 6 अगस्त से शुरू हो चुके हैं और 6 सितंबर तक इसकी लास्ट डेट है। ठीक है, तो दोस्तों नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ने यहाँ पे विभिन्न पदों पर वैकेंसी जारी की है, जिसके लिए आप twelfth pass, degree, diploma candidate सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं। इस फॉर्म के लिए दोस्तों आप दो प्रकार से आवेदन कर सकते हैं, ऑनलाइन और ऑफलाइन। जो इच्छुक अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो यह इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं और इसके इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और जो इच्छुक अभ्यर्थी इसके ऑफलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो उसके फॉर्म की जो पीडीएफ का लिंक है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके उस फॉर्म को डाउनलोड करके प्रिंट आउट कर सकते हैं। उसमें अपनी क्वालिफिकेशन भर के अपनी जो फोटोकॉपी है क्वालिफिकेशन की वो लगा के इस पते पे आपको उसको भेजना होगा। ठीक है, अगर दोस्तों आपको यह पता नोट करना है तो आप इस वीडियो को रोक सकते हैं और देख सकते हैं और नोट कर सकते हैं। वैसे सबसे बेटर आपका ऑनलाइन मोड रहेगा। ठीक है, तो दोस्तों मैंने आपको बताना था कि दो प्रकार से आप इसके आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, तो 6 सितंबर इसकी लास्ट डेट है ऑनलाइन आवेदन की और 13 सितंबर इसकी लास्ट डेट है ऑफलाइन आवेदन की। ठीक है, तो चलिए दोस्तों जानते हैं इसमें कितने पदों पे कितनी वैकेंसी आउट हुई है। तो देखिए, सबसे पहला जो इसमें पद है वो आपका डिप्टी रजिस्ट्रार का है, यानी कि फाइनेंस एंड अकाउंट का है। इसमें एक पोस्ट है यूआर के लिए। ठीक है, और अठहत्तर हज़ार रुपये आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है और 50 ईयर मैक्सिमम इसकी एज रखी गई है। ठीक है, मिनिमम इसमें एज नहीं दी गई है। अगली पोस्ट है दोस्तों आपकी एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सिविल से, एक पोस्ट है ओबीसी के लिए। ठीक है, और छप्पन हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलने वाली है और 35 ईयर इसमें एज लिमिट रखी गई है। अगली है दोस्तों आपकी मेडिकल ऑफिसर के लिए एक पोस्ट है और ओबीसी के लिए इसमें वैकेंसी है और छप्पन हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलने वाली है और 35 ईयर इसमें एज लिमिट रखी गई है। अगली पोस्ट है आपकी सुपरिटेंडेंट के लिए, इसमें एक पोस्ट है ई डब्ल्यू एस के लिए। ठीक है, पैंतीस हज़ार रुपये आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है और एज लिमिट इसमें 30 ईयर रखी गई है। इन पदों के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। ठीक है, अभी हम इसमें पदों के बारे में और एज लिमिट के बारे में बता रहे हैं। अगली पोस्ट है आपकी सुपरिटेंडेंट ऑन कॉन्ट्रैक्ट के लिए, इसमें दो पोस्ट हैं, दोनों यूआर के लिए है। पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये आपको इसमें फिक्स्ड सैलरी मिलने वाली है और तीस ईयर इसमें एज लिमिट रखी गई है। अगली पोस्ट है दोस्तों आपकी एस ए एस असिस्टेंट, इसमें आपकी एक पोस्ट दी गई है। और उसके बाद आपके जूनियर इंजीनियर सिविल से इसमें आपके चार पोस्ट दी गई है। फिर आपका जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल में आपके इसमें तीन पोस्ट दी गई है। S C, S T, O B C, E W S तीनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, और पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी मिलने वाली है, तीस ईयर इसमें एज लिमिट रखी गई है। अगली पोस्ट है दोस्तों आपकी जूनियर असिस्टेंट के लिए, इसमें तीन पोस्टें दी गई है। S C, S T, E W S के लिए इसमें पोस्टें दी गई है और इक्कीस हज़ार रुपये आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है और सत्ताईस ईयर इसमें एज लिमिट रखी गई है। अगली है दोस्तों आपकी टेक्निकल सिविल की। ठीक है, इसमें एक पोस्ट दी गई है जो कि ई डब्ल्यू एस के लिए इक्कीस हज़ार रुपये आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है और सत्ताईस ईयर इसमें एज लिमिट दी गई है। फिर आपकी ऑफिस अटेंडेंट के लिए इसमें तीन पोस्टें दी गई है।
एस टी, एस सी और ओ बी सी तीनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और अठारह हज़ार रुपये आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है और सत्ताईस ईयर इसमें एज लिमिट रखी गई है। तो दोस्तों विभिन्न पोस्टों पे यहाँ पे टोटल जो आपकी वैकेंसी निकाली गई है वो इक्कीस वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। अब दोस्तों बात करें इसमें क्वालिफिकेशन की, ठीक है, तो दोस्तों अलग अलग पोस्टों में अलग अलग क्वालिफिकेशन दी गई है। सबसे पहले हम बात करेंगे डिप्टी रजिस्ट्रार के लिए, तो इसमें दोस्तों मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपके पास, जिसमें आपको पचपन परसेंट होनी चाहिए, ठीक है। और एक्सपीरियंस आपको इसमें नौ ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है, ठीक है। अगली जो आपकी पोस्ट थी दोस्तों एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सिविल की थी, इसमें आपकी डिग्री होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में बी या बीटेक से, ठीक है। अगली बात करते हैं मेडिकल ऑफिसर की, तो दोस्तों इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है तो इस पोस्ट के लिए आपसे एमबीबीएस की डिग्री मांगी गई है, ठीक है। अगली बात करते हैं सुपरिटेंडेंट के पदों के लिए, तो उसमें फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए या फिर आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से फिफ्टी परसेंट के साथ, ठीक है। अब दोस्तों बात करें सुपरिटेंडेंट ऑन कॉन्ट्रैक्ट के पदों के लिए, तो इसमें आपको फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री होनी चाहिए और मास्टर डिग्री होनी चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से। अगर आपके पास मास्टर डिग्री है भी तो उसमें फिफ्टी परसेंट नंबर अनिवार्य हैं, ठीक है। अगला है दोस्तों आपका एस ए एस असिस्टेंट के लिए, इसमें आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए फिजिक्स एजुकेशन से, ठीक है। अगर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट है ड्रामा, म्यूजिशियन, स्पोर्ट्स का, तो वो भी आप इसमें दे सकते हैं, ठीक है। फिर आपका जूनियर इंजीनियर सिविल की बात करें तो आपका इसमें बी या बीटेक होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग से, या फिर आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए थ्री ईयर का। अगला दोस्तों आपका जूनियर असिस्टेंट के पदों के लिए, तो इसमें आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए किसी भी बोर्ड से, साथ ही आपको टाइपिंग स्पीड भी मांगी गई है पैंतीस डब्ल्यू पी एम की, ठीक है। और फिर आपके दोस्तों टेक्निकल सिविल की, तो इसमें भी आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए या साथ ही आपके पास आईटीआई या पॉलिटेक्निक का डिप्लोमा होना चाहिए थ्री ईयर का, जिसमें आपके सिक्सटी परसेंट नंबर अनिवार्य हैं, ठीक है। और अगला है दोस्तों आपका ऑफिस अटेंडेंट के लिए, इसमें आपकी जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है ट्वेल्थ पास मांगी गई केवल, ठीक है। तो इस पदों के लिए आप आवेदन कर सकते हैं जो ट्वेल्थ पास अभ्यर्थी हैं और जो डिप्लोमा होल्डर हैं या डिग्री होल्डर हैं तो उनके लिए अन्य पद यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। अब दोस्तों बात करें इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की और एग्जामिनेशन सेंटर की, तो आपका इसमें जो सिलेक्शन होने वाला है रिटन टेस्ट, ट्रेड टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पर होने वाला है। और उसमें जो आपके एग्जामिनेशन सेंटर होगा दोस्तों आपका N I T U K campus Jaipur में होने वाला है, ठीक है। तो आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर है N I T U K campus Jaipur में होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका यहाँ पे जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो जयपुर है दोस्तों, ये थोड़ा सा सोचने की बात है, ठीक है। अब दोस्तों बात करें एग्जामिनेशन फ़ीस की, तो अलग अलग पदों पे यहाँ पे एग्जामिनेशन फ़ीस रखी गई है, ठीक है। तो जो शुरुआती एक दो तीन पोस्टें हैं इसमें, उसके लिए एक हज़ार रुपये फ़ीस रखी गई है। उसके बाद चार पाँच छः सात जो इसमें पोस्टें दी गई है उसमें पाँच सौ फीस रखी गई है। बस उसके बाद पाँच आठ नौ दस इसमें जो पोस्टें दी गई है उसमें ढाई सौ रुपये इसमें फ़ीस रखी गई है। तो अलग अलग पदों पे एक हज़ार से लेकर ढाई सौ रुपये तक इसमें फ़ीस दी गई है। ठीक है, तो दोस्तों मैंने आपको इसमें सभी जानकारी बता दी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें अपने सभी दोस्तों के साथ। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिले और आप किसी भी भर्ती से वंचित न रह पाएँ। तो दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत।